छब्बीस तारीख तक आपको गवर्नमेंट फॉर्म करनी है, तीन दिन।
हाँ, बहुत कम समय है।
तीन दिन का समय है।
हाँ।
BJP जो, जो चाहेगी ना वैसा करेगी। अगर पूर्ण बहुमत नहीं आता एमवीए को तो देखना यहाँ के वहाँ और वहाँ के यहाँ कुछ भी संभव है महाराष्ट्र में।
हाँ। हाँ। कुछ भी संभव है।
सबसे इंटरेस्टिंग पॉलिटिक्स कहीं की है ना आ, आज के दौर में वो महाराष्ट्र की है।
हाँ।
जब टिकटें बढ़ रही होती है तब तो आप चुप होते हो, आपको पता नहीं होता कि आपकी पार्टी में क्या हो रहा है, आपको पता नहीं होता आपका नेता कैसे टिकट बांट रहे हैं।
हम्म, हम्म,
और जब वो बढ़ जाती है, जब आप चुनाव हार जाते हो तो फिर कहते हो नहीं राहुल गांधी ने कार्यकर्ताओं की बात करी। क्यों भाई, हारने के बाद क्यों करी? चुनाव से पहले क्यों नहीं करी आपने कार्यकर्ताओं की बात, ये जीतने की बात? मैं ये कहूँगा एमवीए में Congress पार्टी ज़्यादा मजबूत है और लोगों को लग रहा है कि NCP और शिवसेना में शिवसेना मजबूत है।
अच्छा।
नहीं, NCP और Congress का जो नेचुरल अलायंस है वो ज़्यादा मजबूत है।
हम्म। महाराष्ट्र चुनाव के बीच में Congress पार्टी की एक मीटिंग हो रही थी और उस मीटिंग में राहुल गांधी क्यों गुस्सा गए? और अगर राहुल गांधी मीटिंग में गुस्साते हैं तो ये खबर बाहर कैसे आती है? पत्रकारों को ये इंफॉर्मेशन कौन देता है कि राहुल गांधी अमुक मीटिंग में अमुक नेता पर गुस्सा गए? इसके पीछे का पूरा खेल क्या है? महाराष्ट्र चुनाव में अखिलेश यादव की जो स्थिति है, समाजवादी पार्टी जिस तरीके से सीटें मांग रही है, Congress पार्टी की तरफ से उस तरह से सीटें नहीं मिल रही है, उसका उत्तर प्रदेश से क्या लेना देना है, उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से क्या लेना देना है, और महाराष्ट्र में हो रहा विधानसभा का चुनाव, हरियाणा में जो रिजल्ट आया उससे किस तरीके से उस पर प्रभाव पड़ रहा है, ये सब कुछ Off Camera के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं। हमेशा की तरह लोकमत समूह के जर्नलिस्ट aadesh rawal हमारे साथ हैं, आपके प्रिय। तो चलिए उनसे ये बातचीत शुरू करते हैं और आपके लिए बता दें, आखिर में आपके सवाल भी हैं और aadesh rawal के जवाब हमेशा की तरह। और अगर आप ये वीडियो देख करके आखिर तक पहुंच जाते हैं, आपको बात ठीक-ठाक लगती है तो कमेंट करके तो बताइएगा ही। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगली बार जब कोई नया वीडियो आएगा, चाहे वो Off Camera का हो या LokmatHindi समूह का कोई और दूसरा वीडियो या दूसरी रिपोर्ट, तो आप तक नोटिफिकेशन यूट्यूब पहुंचाएगा और आप हमारे वीडियोस, रिपोर्ट्स देख सकेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए पूरा एपिसोड देख के जाइएगा। कैसे सर?
आप बताइए।
मैं ठीक हूँ।
ठीक ठाक है।
हाँ,
और क्या आजकल क्या चल रहा है?
बस आजकल तो कमेंटबाजी चल रही है, हम शो कर रहे हैं, लोग कमेंट कर रहे हैं, लोग बता रहे हैं, पूछ रहे हैं आपसे सवाल जवाब, वो भी आज लेकर के आया हूं मैं।
हमारे
हम लोग काफ़ी लोग ये कह रहे थे कि महाराष्ट्र पे करिए, maharashtra election में क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ रणनीति है, क्या कुछ चल रहा है।
हम्म,
तो आज का एपिसोड जो है अपना वो हम लोग महाराष्ट्र पे रख रहे हैं।
जैसा आपकी इच्छा।
पच्चीस अक्टूबर को आपने एक ट्वीट किया जिसमें आपने कहा था कि सीईसी की बैठक हुई जिसमें राहुल गांधी जो है वो बाला बाला साहेब थोरट पे भड़के और इस बात पे नाराज हुए कि भाई दो सीटें मुंबई और विदर्भ की जो Congress की थी वो सहयोगियों को दे दी गई है।
हम्म।
क्या हुआ था उस मीटिंग में पूरा, पहले ये बताइए, फिर अगला सवाल मेरा उसके बाद आएगा।
अब क्योंकि क्योंकि आपने महाराष्ट्र की बात करी है ना, तो इस सवाल के जवाब से पहले ना आपको पाँच साल पहले ले चलता हूँ।
हम्म। ठीक है,
एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है।
प्लीज।
मैं एबीपी न्यूज़ में काम करता था 2019 में।
हम्म।
लोकसभा का चुनाव हुआ, उसके बाद महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड का चुनाव आया और पता लगा कि शिवसेना और BJP की बात बिगड़ गई है, तो मुझे बॉम्बे भेज दिया गया।
हम्म।
मैं लगभग बारह तेरह दिन बॉम्बे में था। तो रात को लेट सोए, अक्सर जो मेरी आदत है, और सुबह फ़ोन बज रहा है छः बजे, छः साढ़े छः के आसपास, असाइनमेंट का।
हम्म। हम्म। हम्म।
कह रहे हैं कि सरकार बन गई है, मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री की शपथ हो गई है। मैं कहा यार रात को तो एमवीए का शक्ति प्रदर्शन हुआ था एक फाइव स्टार होटल में, और सुबह छः बजे सरकार बन गई है यार, और शपथ दो लोगों की हुई है, इसको कैसे समझूं?
हम्म। हम्म। हम्म।
अब क्योंकि टीवी में क्या होता है, आपको तुरंत लाइव वाइव देना होता है, भाषणबाजी होती है, तो उसको समझने लगा मैं। कहा ये हुआ क्या? दिन भर दिमाग लगाया, अपने सोर्सेज से बात करी। उसमें ना उस वक्त ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, जो लोग जानकार हैं कानून के या जो संविधान को समझते हैं उनके हिसाब से, और पॉलिटिकल लोग कैसे सोचते हैं उस लिहाज से।
हम्म। ठीक है।
Sharad Pawar और अहमद पटेल उस वक्त दो सीनियर आदमी वहीं पे थे।
हम्म।
मतलब जो राजनीति में क्या करेंगे और वो कहाँ तक सोच सकते हैं कोई नहीं जानता। अहमद पटेल इस दुनिया में नहीं है अब। तो अक्सर जब पवार साहब के घर पे मीटिंग होती थी, उनका घर ऐसे था ऊंचाई पे, तो अहमद पटेल वहाँ से गुजरते थे।
हम्म।
तो मुझे फ़ायदा ये था कि मैं दिल्ली से था, बाकी सब बॉम्बे से थे, तो वो गाड़ी रोक लेते थे दाएं थोड़ा सा आगे जाके। तो अक्सर बातें हो जाती थी, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो मैंने जानने की कोशिश करी कि ये शपथ हुई कैसे कि जो Ajit Pawar जो कल रात को एमवीए के शक्ति प्रदर्शन में थे, वो सुबह छः बजे शपथ कैसे ले सकते हैं। तो मैंने समझा इसको, और मुझे समझ में तब नहीं आया ये जब मैं बॉम्बे में था, मुझे बाद में समझ में आया।
अहमद पटेल जी ने कुछ बताया उस समय? आपने कहा कि गाड़ी रोकी।
नहीं नहीं नहीं, उस इस संदर्भ में नहीं, बाकी तो बहुत कुछ बताया उन्होंने, इस संदर्भ में नहीं।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
दरअसल उस वक्त महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लागू था। अगर एमवीए ये क्लेम करता कि हमें हमारे पास नंबर है, तो हो सकता है नई दिल्ली वाले उस राष्ट्रपति शासन के थ्रू आपको घुमाते रहते।
हम्म।
तो ये एक चाल चली गई, क्या भयंकर चाल थी कि Ajit Pawar को भेजा गया फडणवीस के पास, और सुबह चार बजे राष्ट्रपति शासन हटाया गया और छः बजे शपथ हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये खबर मैंने ब्रेक की थी उस वक्त, मेरे को बहुत प्रेशर था। मैंने कहा आज ही Ajit Pawar इस्तीफा देंगे, और एक पाँच सितारा होटल में मीटिंग हुई थी, Sharad Pawar, प्रफुल्ल पटेल, सुप्रिया सुले, ये तीनों बैठे थे, वहाँ Ajit Pawar भी थे, और फाइनली उनकी घर वापसी हुई।
हम्म। हम्म।
देखो, उस राष्ट्रपति शासन को हटाने के लिए किस तरह का, किस तरह की राजनीतिक चाल चली गई है ना।
सही बात।
इंटरेस्टिंग।
हम्म।
ये मुझे समझ में आया कई महीने बाद, क्योंकि मैं सोचता हूँ हमेशा कि इसके पीछे क्या है।
डिकोड आप काफी लेट कर, मतलब काफी समय के बाद कर पाए।
ये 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 लेट कर पाया मैं रिकॉर्ड।
हम्म हम्म हम्म।
अब मैं आपके सवाल पे आता हूँ। दरअसल हुआ क्या कि सीईसी की बैठक थी, वो आखिरी सीईसी की बैठक थी जो दिल्ली में हुई, उसके बाद से वर्चुअल चल रही है।
ठीक है।
तो विदर्भ Congress पार्टी का गढ़ है और मुंबई में भी Congress पार्टी की अच्छी स्थिति है।
हम्म।
मुंबई में शिवसेना और Congress की अच्छी स्थिति है और विदर्भ में नंबर वन पे Congress पार्टी है। उनकी जो एक्चुअली था क्या कि Congress चाहती थी कि उनको 105, 110 के आसपास सीटें मिले, लेकिन जब बंटवारा हुआ तो 85, 85, 85 की बात आई और आ, कई जगह फ्रेंडली फाइट भी देखने को मिलेगी। बाला साहब थोराट जो हैं वो प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं
जी।
और 2019 में जब उनकी एंट्री हुई, आ, मतलब एकमात्र वो ऐसे व्यक्ति थे जो सीट शेयरिंग पे बात कर रहे थे। तो जाहिर है कि राहुल गांधी के पास ये रिपोर्ट थी कि जो हमारी अच्छी सीटें हैं वो हमें नहीं दी गई, तो उस बात को लेकर थोड़ा सा वो गर्म हो गए कि क्या बंटवारा किया आपने, जो हमारे कार्यकर्ता है वो कहाँ जाएंगे, उनको जो हमारी सीटें चली जाएंगी तो जो हमारी लीडरशिप डेवलप हो रखी है उसको हम क्या देंगे। तो उस बात को लेकर उनको गुस्सा आया और उन्होंने उस बात को लेकर अपनी बात बाला साहब थोराट को कही।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने एक बात और कही, पता नहीं आपके उसमें वो ट्वीट है या नहीं है मेरा, <clears throat> उसका जवाब मैं पहले दे देता हूँ आपको।
हाँ, एक दूसरा ट्वीट भी है जिसमें नेताओं के बीच में कोई वो नहीं है, वो वाली बात है ना कि
हाँ, वो वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है।
बताइए ना।
उसी मीटिंग में क्या हुआ, एक लाइन में बैठे हुए थे तीनों, बाला साहब थोराट, नाना पटोले और विजय वडेट्टीवार, तीनों बैठे हुए थे।
हम्म। जी।
तो राहुल गांधी ने देखते हुए कहा कि यार कि इन तीनों नेताओं में टिकटों को लेकर कोई झगड़ा ही नहीं है, यानी सबने अपना अपना हिस्सा बांटा हुआ है। <laughs> अक्सर ऐसा होता नहीं है, हर स्टेट में दो तीन तरह की लीडरशिप होती है और उनके बीच में उनके खेमे होते हैं और उनके लोग टिकट मांगते हैं, अपने अपने लोग दावा पेश करते हैं।
हम्म।
तो राहुल गांधी ने कहा कि इज़ देर एनी सस्पिशियन, तो सब चुप हो गए। यानी राहुल गांधी ने इशारा कर दिया कि तुम लोग जो है ना वो सेटिंग डॉट कॉम खेल रहे हो मेरे साथ, तो मुझे सब पता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन कहा वो कटाक्ष के रूप में,
हम्म।
तो उसका मतलब ये था।
लेकिन लेकिन ये बताइए कि ये मतलब मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जैसे एक स्थिति हरियाणा में हमने देखी जहाँ पे अलग अलग गुटों के बीच टिकट को लेकर के मिला नहीं मिला, इवन आपने भी वो ब्रेक ब्रेक किया कि इतनी सीटें मिली तो ये इतनी गुट को गया, इस गुट को गया। उसके ऊपर उसके उलट महाराष्ट्र में अगर नेताओं ने अपने आपस में ये तय कर लिया था तो वो अच्छी स्थिति है कि ये अच्छी स्थिति है पार्टी के लिए, मतलब सेंट्रल लीडरशिप के लिए, भाई चलो झगड़ा नहीं है, कोई सुलटाना नहीं है, चीजें हो रही है,
नहीं, दोनों ही अच्छी स्थिति नहीं है, नहीं है।
दोनों अच्छी स्थिति नहीं है। तो वो वाली तो हम समझते हैं हरियाणा वाली, ये वाली बताइए।
देखिए, झगड़ा भी झगड़ा भी रहना चाहिए, कोऑर्डिनेशन भी रहना चाहिए।
अच्छा।
हाँ, उससे क्या होता है, झगड़े में क्या होता है कि आपको बेहतर कैंडिडेट्स मिलते हैं।
मान लीजिए एक सीट पे दो लोग अड़ गए हैं, सीएलपी कह रहा है कि मुझे चाहिए, पीसीसी कह रहा है कि मुझे चाहिए, तो फिर क्या पार्टी कहेगी उस पर सर्वे कराओ, फिर उस पर सर्वे होगा रातों रात, फिर उसकी रिपोर्ट आएगी।
हम्म।
हालांकि सर्वे वाले को ज़्यादा कोई बड़ी बात होती नहीं है, आखिर में तो जो करना होता है वही होता है।
हम्म।
लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि दोनों ही परिस्थितियाँ अच्छी नहीं हैं पार्टी के लिए।
हम्म।
मतलब झगड़ा भी रहना चाहिए और कोऑर्डिनेशन भी रहना चाहिए।
अच्छा।
ये एक बेहतर स्थिति है किसी भी राजनीतिक पार्टी के लिए।
हम्म।
अगर आप एक तरफा कर देंगे, नहीं सेंट्रल लीडरशिप जो जो चाहती वही वही होगा, तो वो भी ठीक नहीं है पार्टी के इंटरनल लोकतंत्र के लिए।
हम्म।
और जो स्टेट वाले कहते हैं वही सही है, वो भी ठीक नहीं है।
वो भी ठीक नहीं है।
हाँ तो हाँ हाँ तो बेहतर रहता है।
तो चीजें ऐसे चलती तो ज्यादा बेहतर होता है।
और राहुल गांधी तो हमेशा कहते हैं कि हमारी पार्टी में तो आ, सब चलता है।
हम्म।
जी ट्वेंटी थ्री बना था, याद है?
हाँ हाँ
पार्लियामेंट में राहुल गांधी ने कोट कर दिया कि हमारी पार्टी बनते हैं, हमारे यहाँ विचार होते हैं अलग अलग।
बिल्कुल। आप ये मुझे बताइए कि राहुल गांधी को लेकर के ऐसी खबरें पिछले कुछ समय से आती हैं कि इस मीटिंग में राहुल गांधी नाराज हो गए, भड़क गए, गुस्सा हो गए, तमाम चीजें।
हम्म हम्म हम्म
आपने पिछली बातचीत में खुद ही कहा है कि कई बार जो हाई कमान है उसका इकबाल बना रहे ऐसी, इसलिए ऐसी चीजें लीक करवाई जाती हैं। तो ये क्यों ना मैं मानूं बताओ जर्नलिस्ट कि भाई इस तरह की जो खबरें हैं कि इस मीटिंग में राहुल गांधी गुस्सा आ गए, उसमें भड़क गए, उसमें वो भी राहुल गांधी की टीम लीक करवाती है कि राहुल गांधी का एक दबदबा बना रहे,
हम्म। नहीं, टीम नहीं कराती, टीम भी कराती है, लेकिन इस तरह की खबरें टीम नहीं कराती। ये जो स्टेट लीडरशिप के गुट होते हैं ना आपस के, वो करवा वो करवाते हैं।
वो करवाते हैं।
अब जैसे जो एंटी ग्रुप होगा बाला साहब थोराट का, तो उसने वो लीक कराई होगी।
हम्म,
ये बात सही है, मैं मानता हूँ कि राहुल गांधी के एक बाल को बनाए रखने के लिए ऐसी खबरें लीक होती हैं। मैंने पहले भी कहा आपके इंटरव्यू में, हाँ, मैंने मैंने इसलिए कहा था कि भाई जब टिकटें बढ़ रही होती है तब तो आप चुप होते हो, आपको पता नहीं होता कि आपकी पार्टी में क्या हो रहा है, आपको पता नहीं होता आपका नेता कैसे टिकट बांट रहे हैं।
हम्म, हाँ हाँ, आप ही ने कहा है, मैं वही। हम्म,
और जब वो बढ़ जाती है, जब आप चुनाव हार जाते हो तो फिर कहते हो नहीं राहुल गांधी ने कार्यकर्ताओं की बात करी। क्यों भाई, हारने के बाद क्यों करी? चुनाव से पहले क्यों नहीं करी आपने कार्यकर्ताओं की बात, ये जीतने की बात?
हम्म,
तो ये तो मैं मानता हूँ, लीडरशिप लीडरशिप की बात को बड़ा दिखाने के लिए, लीडर को बड़ा दिखाने के लिए ऐसी खबरें प्लांट होती हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल। हम्म,
और ये किसी भी राजनीतिक दल का एक नेचुरल प्रोसीजर है, चाहे उधर नरेंद्र मोदी हो या अमित शाह हो या उधर राहुल गांधी हो।
हम्म। एक चीज मुझे बताइए यहाँ पे कि आप जब से आप Congress कवर कर रहे हैं पिछले सत्रह सालों में, ऐसा कोई वाकया आपको याद आ रहा है कि पार्टी ने कुछ लीक करवाया हो ये सोच के कि ये हमारे हक में जाएगा, और वो जब बाहर आई हो तो वो चीज उसके उलट चली गई हो, ऐसा कुछ मामला आपको ध्यान में आ रहा है?
नहीं, पार्टी के बिहाफ पे ये सब नहीं होता।
मतलब जो भी,
Congress पार्टी में कम से कम मैं कह सकता हूँ, देखिए ये फ़र्क है Congress और BJP के अंदर।
हाँ,
BJP में ये चीज़ आपको पार्टी के बिहाफ पे हो सकती है, क्योंकि वहाँ बताता हूँ, क्योंकि वहाँ पार्टी और प्रधानमंत्री
जैसे
ये मैटर करते हैं। अगर कोई उनके खिलाफ एक शब्द बोल रहा है, कोई उनके खिलाफ एक शब्द लिख रहा है, तो वहाँ उनसे रीच आउट किया जाता है। Congress पार्टी में ऐसा नहीं है। Congress पार्टी में <clears throat> मैं आपको आप आज कहता हूँ, मैं एक स्टेटमेंट देता हूँ अभी राहुल गांधी के खिलाफ, मेरे पास कोई फ़ोन नहीं आएगा। और मैं एक स्टेटमेंट दूँ, उसके नीचे के जो तीन चार बड़े जनरल सेक्रेटरी हैं, हाँ किया मैंने, ठीक है, मेरे पास तुरंत फ़ोन आ जाएगा।
ये भी आपने ट्वीट किया है। हाँ।
ये फ़र्क है सोनिया गांधी की Congress में और राहुल गांधी की Congress में। सोनिया गांधी को लेके अगर कोई एक शब्द लिखता था या एक शब्द बोलता था तो अहमद पटेल उनको बुला कर तुरंत बात करते थे, कोई बात नहीं यार, आपने तीन बार खबर चला ली, अब छोड़ दो यार, हटा दो यार, बड़ा बड़ा प्यार से बात करते थे।
हम्म।
यहाँ क्या है, यहाँ लोग देखते हैं अपना अपना। अब क्या बोलेंगे सर, जब उनसे कंट्रोल तो हो नहीं रहा, सर ये गांधी परिवार के खिलाफ है इसलिए ऐसा कर रहा है।
अच्छा अच्छा।
जितने भी जितने भी ये सिपह सालार इनके हैं, बिना बिना रीढ़ की हड्डी के हैं सारे, सारे किसी की स्पाइन नहीं है, सब खुद के लिए काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे मैं तुम्हारे घर आऊँ और तुम मुझे नहीं आए, तुम मेरे घर आओ, आप मेरे घर आए, मैंने आपको फ़ोन किया, मैं भाई Vikas जी मेरे घर आ रहे हो, अपनी रोटी खाई आई हो और मेरे लिए आई हो,
हम्म। हम्म। <laughs> हाँ।
समझ रहे हो? वो हाल है इनका। इनको कोई मतलब नहीं है राहुल गांधी के खिलाफ क्या छप रहा है, इनको कोई मतलब नहीं है प्रियंका गांधी के खिलाफ कोई क्या बोल रहा है, इनको सिर्फ अपना देखना है
हम्म।
कि मेरे खिलाफ कुछ ना चला जाए, मेरे खिलाफ कोई बात ना आ जाए। भाई साहब विद इन सेकंड फ़ोन आते हैं, इधर से ट्वीट जाएगा उधर से फ़ोन आएगा।
अच्छा।
लेकिन अहमद पटेल कम से कम सोनिया गांधी को, अहमद पटेल, जनार्दन द्विवेदी, अंबिका सोनी, गुलाम नबी आज़ाद, ये एक ऐसी टीम थी उनके पास में जो कम से कम उनको प्रोटेक्ट करती थी ये कवच की तरह, जो राहुल गांधी के पास नहीं है, जो जो प्रियंका गांधी के पास भी नहीं है।
तो ये ये तो ये फर्क क्यों नहीं राहुल गांधी और प्रियंका गांधी समझ पाते, जब पहले ऐसा था ही और उन्होंने देखा है और अभी आप बता रहे हैं, तो ये कहाँ वो वो दिक्कत कहाँ आती है? एक बेहतर टीम तो वो भी बना सकते हैं अपने लिए,
यही तो सवाल है,
वो भी नहीं चाहते क्या?
यही हमें कैसे पता भाई? जब आपके खिलाफ पूरी मीडिया में चर्चा हो रही है, आपके खिलाफ खबरें छप रही हैं, एडिटोरियल छप रहे हैं और कोई है न्यूज़ को संभालने वाला, तो इस बात को मैं कैसे कहूँ कि वो क्या चाहते हैं?
हम्म,
उनको पता ही नहीं उनके आसपास क्या हो रहा है। उनको बताएगा कौन कि आपके आसपास ये हो रहा है? है ही नहीं बताने वाला कोई। जो है वो तो ये कहते हैं वो तो आपके खिलाफ है जी, वो तो फैमिली के खिलाफ है, देख के रहना इससे।
हम्म।
यानी आपने अपना काम नहीं किया, आपने उसके सिर ठीकरा फोड़ दिया,
जो आलोचना कर रहा है उसी को विरोधी बता दिया या उसको कर करके अपना आसान है वो।
विरोधी बता दिया। बस सिंपल है ना, आसान है ना वो, आसान है ना वो। तो ये फर्क है सोनिया गांधी Congress में और राहुल गांधी Congress में। इसलिए मैंने वो लिखा था सिपह सालार वाली बात, और वो काफ़ी लोगों को बुरी भी लगी।
जी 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 जी। अच्छा, उस पर फोन आया आपके पास?
आते ही रहते हैं फ़ोन, आदत पड़ गई अब तो।
चलिए चलिए। अच्छा ये बताइए, महाराष्ट्र की एक बार फिर महाराष्ट्र पे हम लोग लौटते हैं। महाराष्ट्र में जैसे कि Congress, NCP और शिवसेना Uddhav Thackeray गुट जो है वो पचासी पचासी सीट पे ये लोग लड़ रहे हैं। समाजवादी पार्टी अजीब सी स्थिति वहां बनती हुई दिख रही है। समाजवादी पार्टी ने पहले कहा कि बारह सीटें चाहिए, फिर पांच सीटें, वो भी नहीं मिलती हुई दिख रही है। जिन सीटों पर वो दावेदारी कर रहे हैं वहां शिवसेना उद्धव ठाकरे का गुट और Congress की तरफ से कुछ लिस्ट जारी हो चुका है। क्या हो रहा है अखिलेश यादव और राहुल गांधी की दोस्ती में?
शिव शनिवार को एक कार्यक्रम था दिल्ली में अखिलेश यादव का, वहाँ वो थे। तो वो बार बार कह रहे थे कि मैं Congress पार्टी का धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने हमें अपना समर्थन दिया और इंडिया गठबंधन को मजबूत करने की बात करी उत्तर प्रदेश वाले इशू पे।
उत्तर प्रदेश वाले चीज को लिखा।
अब उनको ये, अब वो ये इस बात का जिक्र किसी ने नहीं किया ना, उनसे किसी ने पूछा। सवाल ये बनता था कि भाई जब बातचीत चल रही थी तो आपने सीटों की घोषणा क्यों करी? अखिलेश यादव ने करी ना पहले सात सीटों की करी, हरियाणा चुनाव हारते ही करी, जबकि वो एक सीट मांग रहे थे।
हाँ, उपचुनाव में उन्होंने की।
उनके एक नज़दीकी आदमी है संजय लाठर, संजय लाठर का बेटा है जो विदेश से पढ़ के आया है और काफ़ी यंग लड़का है वो, उसके लिए वो जुलाना सीट मांग रहे थे।
हम्म, हम्म।
जुलाना सीट क्यों? वो वहाँ के रहने वाले हैं पुराने, और वहाँ से टिकट किसको दिया?
विनेश विनेश फोगाट को।
दिनेश विनेश फोगाट को। तो वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाया।
हम्म।
अब कोई उनसे पूछे कि भाई आप ये सीटें जब आपकी बातचीत चल रही है, आप इतना समर्थन, इतना इतना ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हो इंडिया अलायंस को, गठबंधन को, राहुल गांधी को, तो आप बातचीत के दौरान सीटों की घोषणा क्यों कर देते हो? इस बार Congress पार्टी ने कर दी।
अच्छा, ये उत्तर प्रदेश की वजह से महाराष्ट्र में खेल बिगड़ा क्या?
मैं एक बात कह रहा हूँ, मतलब हाँ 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 नहीं, मेरा ये मेरा ये एनालिसिस है।
हाँ, मतलब नहीं, मैं आपका आकलन ही जानना चाहता हूँ कि अगर ऐसा हो रहा है महाराष्ट्र में। अच्छा,
मैं इसको ये कहूँ कि आ, मुझे इसकी पक्की जानकारी है, मैं ऐसा नहीं बोल सकता, लेकिन मैंने सोचा इस बात के बारे में कि यार बातचीत चल रही होती है तो अनाउंस कर देते हो।
हम्म
अब इन्होंने क्यों किया ऐसा Congress पार्टी ने, बताऊं?
हम्म, बताइए ना।
हम्म। Congress पार्टी ये चाहती थी कि आप हमें चार सीट दो, ठीक है, उत्तर प्रदेश में।
उत्तर प्रदेश में, ठीक है,
उनका नहीं हो सकता, दो बोला, लेकिन दो वो दो जहां कुछ हमारा हो, Congress Congress का चांस हो, हम जीत सके।
जहां हमारे लिए चांस हो, मतलब Congress के लिए चांस हो।
अब गाजियाबाद में Congress पार्टी क्या करेगी? उन्हें वो भी मना कर दिया, सात अनाउंस पहले कर दिए, दो छोड़ दिए। और उन्होंने कहा परसों के कार्यक्रम में कि जो वो सीट वो चाहते थे वो मैं दे नहीं सकता था। मजबूरियां होंगी अपनी अपनी होती है, उनके कार्यकर्ता होंगे वहां पे। लेकिन जब Congress पार्टी को ये लगा कि नहीं, हमें दो सीट भी हमारे पसंद की नहीं मिल रही हैं, तो फिर इंडिया गठबंधन की मजबूती को लेके उन्होंने अपना समर्थन अखिलेश यादव को दे दिया
उत्तर प्रदेश में।
उत्तर प्रदेश में। ये है इसके पीछे की कहानी।
और अब महाराष्ट्र में Congress क्या चाह रही है कि अखिलेश यादव कुर्बानी दें इंडिया गठबंधन के लिए।
चाह रहे हैं, मुझे लगता है कि ये जो 85, 85, 85 जो सीटें बांटी है ना, और बाकी सीटें जो बची हैं, मेरे हिसाब से वो 30 या 35 सीटें हैं, उनमें उनमें से ये सारे अलायंस को एडजस्ट करना चाहते हैं।
जी जी, ओके,
तो अभी उसमें स्कोप बचा हुआ है, तो मैं उस पर कमेंट करूंगा जब वो स्कोप खत्म हो जाएगा।
बचा हुआ। जी जी जी। आ, कुल मिलाकर के महाराष्ट्र चुनाव अभी जिस स्थिति में है, अभी जब हम लोग ये दिवाली के ठीक बाद का जो हफ्ता है उसमें लोग हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं।
हम्म हम्म।
आपको क्या स्थिति लग रही है महाराष्ट्र में अभी चुनाव जिस तरफ जा रहा है? दो अमुक प्रमुख गठबंधन हैं, दोनों के अपने अपने प्लस और माइनस हैं, कहाँ जाता हुआ दिख रहा है आपको maharashtra election?
देखो, मैं आपको ना इस इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको दो साल पहले चलना पड़ेगा।
चलिए।
अब <clears throat> एमवीए बहुत मजबूत था महाराष्ट्र में, वो सरकार टूट गई और एकनाथ शिंदे के विधायकों को जब सूरत से गुवाहाटी शिफ्ट किया गया एक प्राइवेट प्लेन में और उनको गुवाहाटी ले जाया गया, तो वहाँ कोई कोई बड़ा पार्क है असम में, कौन सा पार्क है वो, क्या बोलते हैं उसको?
हम्म। वो काजी काजीरंगा, काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क में।
हाँ, काजीरंगा। शिवसेना के विधायक, हाँ, शिवसेना के विधायक बड़े डरे हुए थे, उन्होंने कहा कि सर हमें ना काजीरंगा में शिफ्ट कीजिए, वहाँ कोई नहीं आ पाएगा।
हाँ। हम्म।
<laughs> ठीक है, विधायक जो उनको गुवाहाटी रखा था हेमंत बिस्वा हेमंत बिस्वा शर्मा ने, और बाद में उसका बिल भी सरकार के द्वारा ही पे किया गया था।
<laughs> एकनाथ शिंदे गुट के जो विधायक, हाँ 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 हाँ, हम्म हम्म
चलो वो इंपॉर्टेंट स्टोरी नहीं है। स्टोरी ये है कि लोकसभा चुनाव से पहले अगर BJP, जो BJP की स्ट्रैटेजी थी वो ये थी कि हमें किसी भी तरीके से शिवसेना और NCP को तोड़ना है ताकि लोकसभा चुनाव में हम अपना कम से कम जो सीटें हमारे पास उन्नीस में आई थी उसको हम रिटेन कर सकें, इसलिए दो पार्टी तोड़ी गई।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन उसके बावजूद भी BJP को महाराष्ट्र में फ़ायदा नहीं हुआ, उनके अलाइज अच्छा नहीं कर पाए, BJP अच्छा नहीं कर पाई।
हम्म हम्म
Congress party out of the way, मतलब आ, मतलब आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस कहूँगा मैं इसको कि तेरह सीट जीत के आई।
हम्म
शिवसेना भी ऐसे, NCP भी ऐसे, और एक बड़ा झटका लगा राजस्थान, महाराष्ट्र और कर्नाटका में BJP को।
जी।
तो तो जो मकसद था तोड़ने का दो पार्टियों का, वो पूरा नहीं हो पाया, मकसद पूरा नहीं हो पाया।
वो पूरा नहीं।
<clears throat> दूसरा, मुझे लगता है वहाँ जितना ज़्यादा एजेंसियों का प्रयोग किया गया ना, ईडी का ख़ास तौर पर, तो वहाँ के नेताओं ने बयान दिए कई बार कि मैं तो बहुत परेशान था और जब से BJP में आया हूँ तब से मुझे नींद अच्छी आती है।
हम्म
तो वहाँ लोगों में एक संदेश गया कि यार ये जो जो कुछ भी हो रहा है ना, ये तोड़फोड़, ये एजेंसी जो काम कर रही हैं ये इसलिए कर रही हैं, वो भी BJP के खिलाफ गया, वो भी नेगेटिव गया।
हम्म
तो आज की स्थिति में मैं ये कहूँगा एमवीए में Congress पार्टी ज़्यादा मजबूत है और लोगों को लग रहा है कि NCP और शिवसेना में शिवसेना मजबूत है।
अच्छा।
नहीं, NCP और Congress का जो नेचुरल अलायंस है वो ज़्यादा मजबूत है।
हम्म
मुझे लगता है वो ज़्यादा नहीं तो, मैं कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ज़्यादा नहीं तो कम से कम सौ एक सौ पाँच सीटों पे खड़े दोनों पार्टी मिलके।
हाँ हाँ, हम्म
अब चैलेंज ये है कि क्या शिवसेना अकेले पचास सीट ले आएगी एक सौ पैंतालीस एक सौ पैंतालीस का आपको मतलब पूर्ण बहुमत है, तो ये एक चैलेंज है बड़ा।
जी।
उधर BJP मजबूत है जाहिर तौर पर, लेकिन ओवरऑल जब मैं देख रहा था हरियाणा चुनाव के बाद, अगर आप लोकसभा का डाटा उठाएंगे तो उसमें आप पाओगे कि एमवीए सिर्फ 20 सीट ज़्यादा जीत पाई थी BJP और शिंदे गवर्नमेंट से विधानसभा की।
हम्म हम्म
और अब जब आप देखोगे तो 20 सीट का गैप ऑलमोस्ट कवर हो चुका है,
हम्म।
यानी कोई ज़्यादा बड़ा गैप नहीं है वो।
ज्यादा बड़ा गैप नहीं,
हाँ, तो ये बड़ी नेक टू नेक लड़ाई है, यहाँ कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
हम्म, कुछ भी हो सकता है।
लेकिन लेकिन इन पाँच सालों में मैंने शिवसेना जैसी पार्टी को सेकुलर बनते देखा है।
हरियाणा में ये एक बड़ा बदलाव है। कहाँ शिवसेना बाला साहब ठाकरे के समय Congress के बारे में सोचा नहीं जा सकता, आज वो शिवसेना उनके लड़के और उनके पोते Congress के साथ खड़े हैं।
देखिए देखिए विचार,
और
और एक और चीज़ देखो, मिलिंद देवड़ा और आदित्य ठाकरे, यानी मुरली देवड़ा और बाला साहब ठाकरे के, बाल ठाकरे जी के बड़े अच्छे पारिवारिक रिश्ते थे।
हम्म जी। जी।
राजनीतिक परिस्थितियां क्या होती हैं कि आज देखो दोनों के दोनों के युवा आमने सामने खड़े हो गए हैं।
दोनों आमने सामने खड़े हैं।
ये राजनीति राजनीति इसलिए मैं कहता हूँ कि कभी परमानेंट नहीं होती, वो कभी भी चेंज हो सकती है।
हम्म। अब जी जी।
और एक एक बात बताता हूँ, तेईस तारीख को रिजल्ट आएगा, छब्बीस तारीख तक आपको गवर्नमेंट फॉर्म करनी है, तीन दिन, तीन दिन का समय है।
हाँ हाँ अब बहुत कम समय है। हाँ
BJP जो, जो चाहेगी ना वैसा करेगी। अगर पूर्ण बहुमत नहीं आता है एमवीए को तो देखना यहाँ के वहाँ और वहाँ के यहाँ, कुछ भी संभव है महाराष्ट्र में।
हाँ हाँ कुछ भी संभव है।
सबसे इंटरेस्टिंग पॉलिटिक्स कहीं की है ना आ, आज के दौर में, वो महाराष्ट्र की है।
हाँ
अजीत पवार के सामने फिर से पवार खड़ा कर दिया है, तो ये पवार साहब गेम खेल रहे हैं ना।
हाँ हाँ
अच्छा, जबकि जबकि NCP 75 सीट्स पे मान गई थी,
हाँ हम्म।
लेकिन पवार साहब का जो है ना उनको कोई समझ नहीं सकता,
Sharad Pawar भी अपने आप में बहुत माहिर खिलाड़ी है, नहीं?
माहिर खिलाड़ी है।
उनका वो वीडियो मुझे अभी तक याद है, बारिश में भीगने वाला, और कैसे रातों रात पूरा इलेक्शन बदल गया था।
और चुनाव चुनाव हरा दिया था ये लोग।
हाँ
नहीं, एक और याद करो, उसी दौरान में इनको ईडी ने बुलाया था बॉम्बे में, आया Mumbai police commissioner, ED chief घर ही पहुंच गए थे, भाई, भाई साहब आप घर से बाहर मत निकलना।
हाँ याद आ गया मुझे। हम्म हम्म हम्म
ये होता है नेता। ये जो चुनाव जीतना ये सब तो अलग चीज़ होती है, लेकिन नेता एक अलग खेल होता है।
हम्म। एक आखिरी सवाल मेरा आपसे ये था कि जो आपने कहा कि आपने शिवसेना को सेकुलर बनते हुए देखा है, मैं इसको ऐसे कहूंगा कि शिवसेना को Congress के साथ खड़ा देख रहा हूं मैं। आप मुझे ये बताइए कि महाराष्ट्र में शिवसेना का जो पारंपरिक वोटर है, जो बाला साहब ठाकरे के समय से उनके आइडियोलॉजी की वजह से शिवसेना के साथ था, आज क्या वो उद्धव ठाकरे को इस बात के लिए वोट करेगा कि वो Congress के साथ खड़े हैं?
आप
नहीं, इस बात के लिए नहीं। Uddhav Thackeray को लेके और शिवसेना को लेकर, ठाकरे परिवार को लेके एक सिंपैथी है वहाँ के लोगों में कि इनके साथ गलत हुआ, इनकी पार्टी तोड़ दी, इनकी सरकार छीन ली, इनका सिंबल छीन लिया, इनका सब कुछ छीन लिया।
ओके। हम्म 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 हम्म
तो क्या होता है ना, हिंदुस्तान की जो राजनीति है ना वो आ, बहुत ज़्यादा चलती है भावनाओं के ऊपर।
हम्म हम्म
बेचारा एक गरीब माँ का बेटा प्रधानमंत्री है ना, बेचारा है।
हम्म
राहुल गांधी बेचारा बन नहीं पा रहा है क्योंकि वो गांधी परिवार से संबंध रखता है, वो बनने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो हिंदुस्तान में राजनीति में भावनाएं बहुत चलती हैं, भावनाएं प्रधान है ही मामला सब कुछ, कि जो बेचारा बन गया ना वो जीत गया।
भावनाएं बहुत चलती हैं, ये तो है, ये तो है। हम्म
मैं एक उदाहरण देता हूँ हरियाणा का।
प्लीज।
इस बार ये चुनाव हुआ, एक लड़का था गरीब सा, वो एक बात बोलता था घर घर जाके, देखो जी मेरे पास पैसे वैसे तो है नहीं, गरीब ब्राह्मण का बेटा हूँ, आप लोग देख लेना बाकी।
हाँ हाँ
जिता दिया लोगों ने उसको। तो जो लोग, शायद गौरव गौतम BJP का है, जो लोग ये कहते हैं ना कि भाई नहीं पैसे से ही राजनीति होती है, मैं नहीं मानता इस बात को।
नाम भी पता। अच्छा अच्छा हाँ।
लोग आपके पैसा ले लेंगे, वोट देंगे, इस बात की गारंटी नहीं है। उसको जहाँ वोट देना है ना, जो उसके मन में है वो जहाँ देना है वहीं देना है।
नहीं, इसको लेकिन थोड़ा करेक्ट करेंगे क्या आप कि जनता से वोट लेने के लिए भले पैसे की जरूरत ना हो, लेकिन पार्टियों से टिकट लेने के लिए और हवा बनाने के लिए पैसों की जरूरत तो पड़ती है भाई साहब। मतलब आप इसको बिल्कुल ही खारिज नहीं कर सकते।
नहीं, टिकट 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 सारे नहीं बिकती, हंड्रेड परसेंट टिकट कहीं किसी पार्टी में नहीं बिकती। कुछ कुछ टिकटें होती हैं जो बिकती हैं, और वो बिकती इसलिए क्योंकि क्योंकि उनके खरीदार खड़े हैं गेट के बाहर, बड़े भारी भरकम।
ब्रीफकेस लेकर के
जिस जिस व्यक्ति के पास पैसा आ गया ना, अगर वो बिजनेस कर रहा है या उसका कोई भी धंधा है, तो आखिर में उसको एक ही कीड़ा काटता है, राजनीति का कीड़ा काटता है उसको।
राजनीति में आने का पावर तो यहीं से है।
हाँ, जब राजनीतिक कीड़ा काटता है ना, फिर वो ब्रीफ केस देखता नहीं है, उसको लगता है क्या करना है ब्रीफ केस का।
और एक बार जो लुटियन में आ जाता है वो फिर यहाँ से जाना नहीं चाहता है, तो वो फिर उसके लिए तमाम हथकंडे अपनाने की कोशिश करता है।
नहीं, लुटियंस जो जो लुटियंस वाले होते हैं वो ब्रीफ केस कैटेगरी में नहीं आते।
नहीं, मैं ये उससे अलग बात कर रहा हूँ, इनकमिंग होती है।
उनके उनके यहाँ इनकमिंग होती है, आउटगोइंग नहीं होती।
<laughs> चलिए, इसी के साथ हम अपने दर्शकों के जो कुछ सवाल हैं वो आपके लिए वो लेकर के आता हूं मैं। यहाँ पे शुरू करते हैं। जितेंद्र सिंह हैं, वो ये पूछते हैं कि मेरा क्वेश्चन है कि हरियाणा के इलेक्शन में Congress की हार से महाराष्ट्र के इलेक्शन पर असर पड़ेगा क्या, और जो Congress राहुल गांधी फ्रंट फुट पर खेल रहे थे लोकसभा रिजल्ट के बाद, अब कहीं ना कहीं बैक फुट पर चले गए हैं क्या?
नहीं, मैं इनकी बात से सहमत हूँ। असर पड़ता है किसी भी हार से, किसी भी नतीजे से, किसी भी राजनीतिक बड़े फैसले से असर पड़ता है और कार्यकर्ताओं के मनोबल पर इसका गहरा असर होगा।
हम्म
लेकिन इसका जो सही अंदाज़ा हम लगा पाएंगे वो नतीजों के बाद लगा पाएंगे कि कैसे रिजल्ट आता है।
हम्म।
तो ये नहीं कह सकते कि भाई किसी बात का असर नहीं होता, होता है असर।
लेकिन ओवरऑल अगर बात करें, जैसे कि आप लोकसभा चुनाव जीते, आप फ्रंट फुट पे थे, आप हरियाणा हार गए, तो मोमेंटम टूटा ना।
मोमेंटम टूट गया ना, मोमेंटम टूटा।
हाँ,
किसका टूटा? नुकसान दो लोगों का हुआ, एक Congress पार्टी कार्यकर्ता का और एक राहुल गांधी का, और किसी का नहीं हुआ।
ये गहरी बात कही है आपने, समझने वाले कमेंट करके बताएंगे। रॉक विथ शॉक, ये इनका जो अकाउंट है, वो कह रहे हैं कि आदेश जी से पूछिएगा कि प्रियंका गांधी का पर्सनल स्टाफ जिसमें संदीप सिंह और उनके कम्युनिस्ट मित्र मूल Congress के नेताओं और कार्यकर्ताओं पर कैसे हावी होते हैं, किस प्रकार हावी होते हैं,
नहीं, हावी आ, मुझे नहीं लगता कि वो हावी हो सकते हैं। क्यों?
क्यों?
प्रियंका गांधी का पीए है भाई, या मतलब पीएस है, पीए है, नज़दीकी है, सलाहकार है, वो तो जो अथॉरिटी उनको लीडरशिप से प्राप्त है उसका इस्तेमाल करते हैं।
हाँ।
अगर मेरा पीए मेरे से बिना पूछे हावी होगा किसी के ऊपर तो उसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ
हम्म हम्म हम्म
और मेरी राजनीति जिम्मेदार है।
हम्म।
तो मैं मुझे नहीं लगता कि किसी का भी कोई सलाहकार या बिना उनकी अनुमति के किसी पे हावी हो सकता।
लेकिन प्रियंका गांधी के जो पीए हैं संदीप सिंह, इनको लेकर के तो Congress पार्टी के कुछ नेताओं ने आपत्ति दर्ज की थी ना, पीछे बात आई थी कि वो हावी होते हैं और तो
नहीं, यूपी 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 चुनाव हारने के बाद एक वॉर रूम में बैठक हुई थी, उसमें आचार्य प्रमोद कृष्णन उस वक्त Congress पार्टी में होते थे, तो उन्होंने कहा कि संदीप के जो काम करने का तरीका है वो ठीक नहीं है, तो उन्होंने सवाल खड़े किए उसके ऊपर।
हम्म हम्म
तो प्रियंका गांधी ने कहा कि देखिए माखनलाल फोतेदार और आर के धवन जब इंदिरा जी के साथ काम करते थे, उनके ऊपर भी लोग ऐसे सवाल खड़े करते थे।
हम्म हम्म
तो आपने कंपैरिजन देख लिया,
हाँ,
किसने किया? प्रियंका गांधी ने।
प्रियंका गांधी ने किया।
बात खत्म हो गई।
हम्म
भाई वो माने ना कि नहीं संदीप सिंह हावी नहीं है या हावी है, हम थोड़ी तय कर सकते हैं उसमें।
हम्म हम्म बिल्कुल, एक लाइन वो चीज खत्म हो गई, खारिज हो गई।
खत्म, खारिज होगी बिल्कुल, जीरो कर दिया उसको। तभी तो आचार्य जी मोदी जी के पास गए।
चलिए अगला सवाल है अंशु, अंशु निश्चल, अगर मैं आपका नाम सही से ले पा रहा हूं। इनका सवाल वही है जिसका जवाब वो पहले दे चुके हैं, लेकिन फिर भी इनका कहना है कि what Congress is planning for Bihar Assembly in 2025 2025, Akhilesh Prasad is not a very potent mass leader, while Pappu Yadav MP from Purnia is known as a mass leader, he has a good hold over the Seemanchal region. तो ये कह रहे हैं कि भाई क्या सोच रही है पप्पू यादव को लेकर के Congress, और क्या तेजस्वी यादव ने ये कह दिया है Congress के सामने कि या तो वो पप्पू यादव को चुन ले अपने नेता के तौर पे, या वो इंडिया गठबंधन को रख ले, मतलब आरजेडी को चुने या फिर पप्पू यादव को चुने, ऐसी कोई स्थिति है क्या Congress के सामने?
नहीं देखिए देखिए एक बात एक बात समझिए, पप्पू यादव पप्पू यादव तेजस्वी यादव दोनों एक ही कम्युनिटी से आते हैं, ठीक है।
ये अनुश्चल का सवाल है, अंशु का। हम्म हाँ हम्म
लेकिन पप्पू यादव की पार्टी अभी हाल ही में मर्ज हुई है लोकसभा चुनाव में Congress पार्टी के अंदर।
हम्म हम्म
उनकी पत्नी पहले से Congress पार्टी में है और राज्यसभा की सांसद हैं।
हम्म
इतनी जल्दी उनको अध्यक्ष बनाएंगे मुझे लगता नहीं है।
हम्म
और आज की डेट में राहुल गांधी ये नहीं चाहेंगे कि इंडिया अलायंस में और मतलब उनके अलायंस में और Congress पार्टी का एक ही वोट बैंक और वो बढ़ जाए, जिससे कोई मकसद पूरा नहीं होता किसी भी पार्टी का।
जी।
और दूसरा, अखिलेश प्रसाद सिंह की बात की, वो भूमिहार हैं। अभी झारखंड के अध्यक्ष भूमिहार थे, जिनको हटा दिया गया है, और यूपी के अध्यक्ष भूमिहार हैं जो अभी हैं।
हम्म।
तो Congress पार्टी में तीन तीन अध्यक्ष भूमिहार थे, अभी दो बचे हुए हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में एक ही बचेगा,
अच्छा, एक ही बचेगा, मतलब बिहार का बचेगा कि यूपी का बचेगा?
यूपी का बचेगा, बदले बदले जाएंगे।
बिहार वाले जाएंगे, बदले पेंडिंग है, वो आ जाएगा आदेश।
पेंडिंग पेंडिंग है वो। हालांकि हालांकि वो बड़े कलाकार व्यक्ति हैं,
कलाकार व्यक्ति हैं, इससे क्या मतलब आपका कलाकार व्यक्ति हैं?
वो मैनेज करना जानते हैं चीज़ों को। उनकी दिल्ली की जो सेटिंग डॉट कॉम बहुत तकड़ी है।
हम्म। कुछ उदाहरण के साथ कभी समझाए तो बात जो है क्लियर।
अरे कभी के कहने से चीज़ें बहुत ख़राब हो जाती हैं कई बार। <laughs>
<laughs> चलिए इस नोट के साथ आगे चलते हैं। हम्बल रेसलिंग करके इनका अकाउंट है, ये कह रहे हैं नमस्ते आदेश जी, प्रियंका गांधी वायनाड चुनाव के दौरान सार्वजनिक जीवन में प्रवेश करने जा रही हैं, आने वाले समय में क्या उनका बेटा भी राजनीति में Congress की तरफ से आएगा? ये भाई भतीजावाद Congress के लिए कितना नुकसानदायक है? क्या एक सवाल है, क्या रणदीप सुरजेवाला से Congress हाईकमान नाराज है? ये दूसरा सवाल है।
नहीं, पहले बात,
हम्बल हम्बल रेसलिंग।
अब पहले जवाब कौन सा दूँ? रणदीप सुरजेवाला की बात करता हूँ।
हाँ चलिए।
<clears throat> रणदीप सुरजेवाला भी पार्टी के महासचिव हैं, कर्नाटका के इंचार्ज हैं, सबसे महत्वपूर्ण स्टेट है इन टर्म्स ऑफ एवरीथिंग।
हाँ हाँ
और उनके बेटे को भी टिकट दी, वो विधायक हो गए।
हाँ।
तो नाराज़गी तो मुझे दिखाई नहीं देती, कोई साइन नहीं दिख रहा, कोई मतलब होता है ना, एक सिंबल होता है, हाँ, कि गाड़ी में तेल कम है तो दिखा दे कि टी टी अलार्म बजाए भैया, रिजर्व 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 में आने वाली है।
नाराजगी का कोई साइन नहीं दिख रहा। हाँ हाँ, कोई इशारा नहीं है जिससे ये तय हो कि नाराजगी है। अभी तो टंकी फुल है, अभी तो टंकी फुल दिख रही है।
तो ऐसा कोई मुझे संकेत नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
अब आपने कहा कि प्रियंका गांधी का बेटा पॉलिटिक्स में आएगा क्या? देखिए ये तो शायद ये सवाल ज्योतिष का है,
हाँ।
मतलब किसी बेहतर ज्योतिष से पूछना चाहिए सवाल, क्योंकि प्रियंका गांधी का बेटा अच्छा फोटोग्राफर है, उनकी पेंटिंग्स भी लगती हैं, एग्जीबिशन लगते हैं, एक बार मैं भी गया था।
हाँ हाँ हाँ
तो आ, मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी यंग लड़का है, अभी उसके बारे में भविष्यवाणी नहीं करनी चाहिए।
हाँ। नहीं, इनका सवाल सिर्फ बेटे से केंद्रित नहीं है। सवाल ये है कि जैसे पहले सोनिया गांधी, फिर राहुल गांधी, फिर कुछ देर इंतजार करने के बाद अब प्रियंका गांधी, तो आगे कोई और आए गांधी परिवार से, तो ये जो पूरा परिवार सेंट्रिक पॉलिटिक्स है उससे पार्टी को नुकसान है कि नहीं, ये
हम्म हम्म हम्म। देखो, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, आज बड़ी इंटरेस्टिंग सी।
बताइए ना।
अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत दो बार लोकसभा लड़ चुके हैं, दोनों चुनाव हार गए।
हम्म
कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ एक बार सांसद रहे, एक बार हार गए।
हम्म हम्म
दिग्विजय सिंह के बेटे जयवर्धन सिंह, इधर भूपेंद्र हुड्डा के बेटे दीपेंद्र हुड्डा पांच बार, सुरजेवाला के बेटे Aditya Surjewala first time MLA, एंट्री होगी।
जी जी। अभी एंट्री हो गई,
उधर राव इंद्रजीत की बेटी अभी मंत्री बन गई, उधर किरण चौधरी की बेटी मंत्री होगी, राजनाथ सिंह के बेटे विधायक हैं, और प्रेम कुमार धूमल के बेटे अनुराग ठाकुर
हम्म जी। जी।
जब आप ऐसे देखोगे ना, स्टेट वाइज देखोगे या कहीं भी चले जाओ आप, तो हर जगह ही तो है।
रामविलास के बेटे चिराग पासवान, लालू यादव के बेटे।
चिराग पासवान, लालू के बेटे तेजस्वी, या मुलायम सिंह के बेटे अखिलेश।
हम्म,
लेकिन जब ये बात गांधी परिवार पे आती है तो यार क्या सोनिया गांधी को अपने बच्चे प्यारे नहीं है क्या? एक सवाल पूछ रहा हूँ, जब इन सबको अपने बेटे प्यारे हैं तो क्या सोनिया गांधी को अपने बच्चे प्यारे नहीं होंगे?
हम्म,
वो भी तो एक माँ है।
हम्म,
तो इनको ना एक चश्मा लगा के देखो,
हम्म।
चश्मा लगाओ एक और देखो कि सारा परिवारवाद है। अब सोनिया गांधी का परिवारवाद है और इन बाकियों का है नहीं परिवारवाद, ये मेरे समझ नहीं आती।
जब इस बारे में बात होती है ना तो मुझे अपने, मतलब मैं चूंकि बिहार का रहने वाला हूं तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विरले नेताओं में लगते हैं।
हम्म,
उनका पूरा परिवार है, उनका अपना लड़का भी है, अच्छा पढ़ा लिखा था, पढ़ा लिखा है, उनकी बहनें हैं, बहनोई है, सब है, लेकिन पब्लिक जीवन में कोई नहीं है, मतलब राजनीति में कोई नहीं है। ऐसे नेता बहुत विरले एक्सेप्शन तो होते हैं।
एक्सेप्शन तो होती हैं हर जगह, हर जगह होते हैं, बिल्कुल है।
नीतीश कुमार इस मामले में तो एक्सेप्शन है, है ना। इतने सालों से मुख्यमंत्री के पद पे है, भ्रष्टाचार का कोई आरोप नहीं है, परिवार भरा पूरा है, ऐसा भी नहीं कि शादी ना की।
वो कहते कहते हैं कि जादूगर अशोक गहलोत है, जादूगर नीतीश कुमार है,
हाँ हाँ, ये भी है।
कोई भी अलाइज हो मुख्यमंत्री वही।
और अगर बिहार जैसे राज्य में कास्ट की, कास्ट वोटिंग की बात करें तो तीन प्रतिशत उनके उनके कास्ट का वोट है। उस राज्य में वो मुख्यमंत्री बने हैं, दो बड़ी बड़ी पार्टियों को साथ करें।
भाई भा, भाग्य और कुंडली जो होती है ना, उससे बड़ा कुछ नहीं होता।
चलिए
कई लोग राजलोग लेके पैदा होते हैं।
चलिए, इसके आगे मनीष शुक्ला है, इनका सवाल नहीं है, एक सलाह है, और ये कनाडा से लिख रहे हैं।
हम्म,
ये कह रहे हैं कि like your analysis and watch all your comments and appreciate it as well. However, it's come out that you share this with arrogance and it reflects it in the way you share. Just an observation, not sure if you if you would read this or make any changes. Love from Canada. Keep decoding Indian politics.
नहीं, मैं इनकी बात से सहमत हूँ। इसके दो कारण हो सकते हैं और मेरे में अगर गलती है तो मैं इसको ठीक एक
इसका आपने पहले मुझे मतलब बिना कैमरे के एक बार जवाब दिया था।
बताता हूँ, मैं वो वही रिपीट कर रहा हूँ।
हाँ हाँ
अगर भाई साहब ने ऐसा ऑब्जर्व किया है और हमारे में ये कमी है तो उसको हम सुधारने की कोशिश करेंगे, नंबर वन।
हाँ
नंबर टू, मेरा ना नेचर ऐसा है, मैं हरियाणा से हूँ, हमारे यहाँ अगर प्यार से भी कुछ कहेंगे थोड़ा सा लगता है यार डांट रहा है।
हाँ हम्म,
मेरा नेचर जो है वो मतलब मेरा नेचर के विपरीत है हमारा स्टेट। मैं अपने पर्सनल लाइफ में बहुत हम्बल आदमी हूँ, मैं आसानी से गुस्सा नहीं करता, लेकिन गुस्सा आए तो फिर मैं रोक भी नहीं पाता, ये भी समस्या रहती है।
हम्म,
लेकिन भाई साहब मैं आपकी बात का संज्ञान लेता हूँ, इसको ठीक करूँगा। लेकिन आ, मुझे ना आप अगले इंटरव्यू से एक हरियाणवी के तौर पे देखें और आप फिर भी आपको लगता है कि बात नहीं बन रही है आपकी, आपके परसेप्शन को हम बदल नहीं पा रहे हैं, तो हम फिर खुद को बदलेंगे।
कोशिश करेंगे, हम लोग बातचीत करेंगे, ये सिलसिला चलता रहेगा।
हाँ, पूरी कोशिश करेंगे, क्या प्रॉब्लम है? देखिए क्या है ना, दर्शक है हमारे, हमारे वेलविशर हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। कितना ऑब्जर्व करके वो लिख रहे हैं और इसीलिए मैंने उसको शामिल किया।
मैं वही मैंने मैंने तभी इस बात के दो जवाब दिए।
जी जी जी।
एक मेरा राज्य का टेम्परामेंट, ठीक है, और उसके उस हमारे स्टेट में ऐसा ही होता, हम क्या करें, भगवान ने हमारी मैन्युफैक्चरिंग ऐसी करी है।
हाँ। <laughs>
एक्चुअली क्या है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। <laughs>
चलिए चलिए, बहुत अच्छा है, मिलते रहेंगे और ऑफ कैमरा में बातचीत चलती रहेगी और हमारे दर्शकों को कमेंट लेते रहेंगे।
ठीक है, thank you, thank you, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया।